नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SuperCoaching IAS byTestbook में। तो दोस्तों, environment and ecology की ये चौथी क्लास है और अब तक हमने काफ़ी टॉपिक्स पढ़े हैं, पर आज हम एक बेहद ही इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। वो क्या है? वो है Ecological Succession. तो आज की क्लास पूरे तरीके से इसी टॉपिक पर डेडिकेटेड होने वाली है, Ecological Succession पर। तो इसको आप ध्यान से समझिए, ध्यान से पढ़िए, क्योंकि UPSC ने पास्ट में इस पर कई सवाल पूछे हैं और ये बहुत ही हॉट फेवरेट टॉपिक रहा है जिससे हमेशा से सवाल आए हैं। खैर, आप यहाँ से टेलीग्राम चैनल है जहाँ से आप पीडीएफ वगैरह डाउनलोड कर सकते हैं। ऑलरेडी आपके साथ क्लाइमेटोलॉजी के पीडीएफ मैंने शेयर कर दिए हैं, जियोमॉर्फोलॉजी के भी पीडीएफ एंड environment के भी पीडीएफ अब तक जो पढ़ाई हुई है जल्द ही मैं शेयर कर दूंगा, तो आप निश्चिंत होकर यहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब तक हमने environment के बारे में काफ़ी चीज़ें देखी हैं, क्या होता है environment, उस साइंटिफिक स्टडी को Ecology कहते हैं। वैसे ही स्पीशीज़ क्या होता है, कब कोई स्पीशीज़ कहलाता है और कब कोई स्पीशीज़ नहीं कहलाता है। Ecology में जो लेवल्स ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, जो हम पढ़ाई कर रहे हैं, वो कितने लेवल्स पर कर सकते हैं। तो इंडिविजुअल क्या है, पॉपुलेशन क्या है, कम्युनिटी लेवल क्या है, इकोसिस्टम लेवल क्या है, वैसे ही इकोसिस्टम होता क्या है, बायोम क्या है, बायोस्फीयर क्या है, ये सब तो हमने जाना ही है। इसके सिवा कंपोनेंट्स क्या है इकोसिस्टम के, बायोटिक एबायोटिक, ये भी देखा है। प्राइमरी प्रोड्यूसर, सेकेंडरी प्रोड्यूसर क्या होता है, ऑटोट्रॉफ क्या है, हेटेरोट्रॉफ क्या है, मिक्सोट्रॉफ क्या है, फैगोट्रॉफ क्या है, माइक्रो कंज्यूमर्स क्या होते हैं, ये सब भी हमने अब तक अच्छे से देखा था। फिर इकोटोन देखा था और इकोटोन को समझ के एज इफेक्ट देखा था एंड साथ ही साथ एज स्पीशीज क्या होते हैं वो भी देखा था। और उसके बाद हमने हैबिटेट, टेरिटरी, होम रेंज का कंसेप्ट समझा था। और आखिरी कंसेप्ट जो बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था वो था Ecological निश का। Ecological निश क्या होता है, तो ये हमने अच्छे से कल देखा था, उम्मीद करता हूं आपको याद भी होगा। और उसके बाद देखा था क्या होता है फंडामेंटल निश, क्या होता है रियलाइज निश, दोनों में क्या अंतर है, ये भी हमने कल देखा था। आज हम देखने वाले हैं Ecological Succession के बारे में। तो दोस्तों, Succession का मतलब है सक्सीड करने से बना है Succession, यानी कि एक के बाद दूसरा कौन, उत्तराधिकारी कौन, उसका उत्तराधिकारी कौन, सो दैट इज Succession. तो अगर मान लीजिए कोई आपके घर के पास, आप लोगों ने ये एक्सपीरियंस किया है, तो मैं आप लोगों के ही एक्सपीरियंस से आपको कुछ याद दिलाता हूं। शायद आप लोगों ने देखा होगा आपके घर के आसपास कोई खाली जमीन होगी जहां पे कभी खेत होगा, फिर खेत हट जाता है, जमीन खाली रह जाती है, बिल्कुल नंगी जमीन होती है। उस नंगी जमीन में आपने देखा होगा बरसात का मौसम आता है और उसके साथ कुछ हरे भरे घास वगैरह देखने मिलते हैं। धीरे धीरे इक्के दुक्के पौधे भी दिखने शुरू हो जाते हैं, धीरे धीरे वो पौधों की संख्या बढ़ने लगती है, कुछ टाइम में वहां पर पेड़ वगैरह भी आ जाता है और इसके साथ वो खाली जमीन ओवर टाइम अलग प्रकार, अलग अलग प्रकार के स्पीशीज से भर जाती है। सिर्फ प्लांट्स ही नहीं, ओवर टाइम उसमें अलग अलग प्रकार के एसोसिएटेड एनिमल्स भी हमको देखने मिलते हैं। तो Succession यही है। तो Ecological Succession है the process by which communities of plant and animal species in an area are replaced into another over a period of time. यानी Ecological Succession क्या हुआ? ये वो प्रोसेस है जिसके द्वारा किसी गिवन एरिया में, किसी इलाके में कैसे plants and animal over time बदल रहे हैं और जो डोमिनेंट प्लांट एंड एनिमल हैं वो कैसे बदल रहे हैं, इसी को हम क्या कहते हैं? Ecological Succession कहते हैं। तो ये प्रोसेस में अगर आप देखें तो प्रोग्रेसिव सीरीज ऑफ चेंजेस होता है, यानी कि एक स्पीशीज बदला फिर दूसरा आया, दूसरा बदला तीसरा आया, तीसरा बदला चौथा आया, और ये प्रोग्रेसिव तरीके से आपको बदलते हुए दिखता है। एक कम्युनिटी, कम्युनिटी याद कीजिए क्या होता है, कंप्लीट बायोटिक चीजें जो किसी इलाके में रह रही उसको कम्युनिटी कहते हैं, यानी प्लांट, एनिमल, डिकम्पोजर सभी की बात यहाँ पर हो रही है। तो कैसे एक कम्युनिटी बदल रही है और वो डोमिनेंट कभी थी, कुछ टाइम बाद उसको बदल के दूसरी कम्युनिटी आ जाती है और वो डोमिनेंट हो जाती है उस गिवन एरिया में, इसी को क्या कहते हैं? Ecological Succession कहते हैं। और ये तब तक होता रहता है जब तक एक स्टेबल, एक स्टेबिलिटी ना आ जाए, और जब स्टेबिलिटी अटेन हो जाती है तब जो कम्युनिटी हमको देखने मिलती है, यानी जो प्लांट्स एंड एनिमल्स वहां पर जो रह रहे हैं, वो जो रह रहे हैं उनको हम क्या कहते हैं? Climax community, climax community. वैसे ही जो पहला प्लांट आता है इस पथरीले इलाके में आके इसको कोलोनाइज करता है और पहली बार यहां पर लाइफ सस्टेन होती हुई दिखती है, उस कम्युनिटी को क्या कहते हैं? Pioneer community, pioneer community. तो ये आपको क्या करना है, जानना है। जो सबसे पहले आया उसे क्या कहेंगे, कौन सा community? Pioneer community, pioneer community. और जो लास्ट में आया उसे क्या कहेंगे? Climax community. तो ये कहानी आपको क्या करनी है, याद रखनी है। और ये कैसे पायोनियर, यहां पे अगर आप देखें तो इस एग्जाम्पल में ये क्या है, लाइकेंस एंड मॉसेज। सबसे पहले पत्थर था, पत्थर बदला, यहाँ पे क्या आए, यहाँ पे आप देख रहे हैं इन पत्थरों के ऊपर लाइकेंस एंड मॉसेज आपको देखने मिल रहे हैं। उसके बाद आप देखोगे क्या हुआ, एनुअल, साल में एक बार आने वाले वीड्स आने लगे। फिर कुछ टाइम बाद यहाँ पे साल भर रहने वाले यानी पेरेनियल वीड एंड ग्रासेस देखने मिले। और उसके बाद आप देखोगे आपको यहाँ पर छोटे छोटे पौधे देखने शुरू हो गए, श्रब्स देखने शुरू हो गए। उसके बाद कुछ पेड़ आने लगे, एस्पेन, चेरी, पाइन के। और लास्ट में आप देखोगे तो यहाँ पे beech and maple and broad leaf forest आपको देखने मिल रहा है। तो इस प्रकार से ये जो आपको होता हुआ दिख रहा है, आपको स्टेजेस में दिख रहा है कि सबसे पहले बंजर जमीन, उसके बाद लाइकेंस एंड मॉसेस, उसके बाद वीड, उसके बाद श्रब, उसके बाद पेड़। तो क्या आप एक अलग-अलग स्टेजेस में होते हुए दिख रहे हो, सक्सेसिव तरीके से बदल रहा है और पूरी की पूरी कम्युनिटी बदल रही है। तो जो सबसे पहले आया उसे क्या कहते हैं? पायोनियर कम्युनिटी, जो सबसे पहले आया। और जो लास्ट में यहां पे उसे क्या कहेंगे? क्लाइमेक्स। लास्ट वाला क्या कहलाएगा? Climax community.
तो ये क्या है? Succession है। कैसे पायोनियर कम्युनिटी से आप क्लाइमेक्स कम्युनिटी तक कहीं पर पहुंच रहे हो, इसी प्रोसेस को क्या कहते हैं? Ecological Succession कहते हैं। एंड आपको मैं कहना चाहूंगा ये सीक्वेंशियल तरीके से होती है, ये आपको क्या करना है, याद रखना है। और कैसे पायोनियर कम्युनिटी से क्लाइमेक्स कम्युनिटी तक पहुंचे, ये जो प्रोसेस है यही है Ecological Succession. तो आइए इसी को समझते हैं। मान लीजिए कहीं पर नंगी जमीन है, आपके घर के पास की बात हो रही है, है ना। कहीं पर कभी कोई बिल्डिंग वगैरह थी, बिल्डिंग गिरा दिया गया, कंक्रीट, और वो पूरा हट हट गया, सीमेंटेड जमीन थी, सीमेंट भी था। फिर क्या होगी, क्या सीमेंट पड़ा का पड़ा रहेगा? बिल्कुल नहीं। सीमेंट के ऊपर भी धीरे धीरे वेदरिंग होगी, टूटेगा फूटेगा और फिर हल्का हल्का सरफेस ओपनिंग होगा, मिट्टी आनी शुरू होगी और उसमें फिर कहीं से कोई अर्लीएस्ट आपको कोई कम्युनिटी दिखेगी उस पर डेवलप होती हुई, जैसे मॉस हो सकता है, जैसे लाइकन हो सकता है, अलग अलग जगह का कैसा टेम्परेचर है, कैसा वातावरण है, उस पर निर्भर करेगा। तो मॉस हो सकता है, लाइकन हो सकता है, ये आके इसको क्या कर रहे हैं, आपको यहां पर कोलोनाइज करते हुए ये दिखेंगे। इनको क्या कहते हैं, ये कौन सी कम्युनिटी होगी? Pioneer community. फिर क्या होगा, लाइकेंस एंड मॉस, याद कीजिए क्या करेंगे, वो धीरे धीरे उसमें जो वो क्या कर सकते हैं, धीरे धीरे उसको डिग्रेड करेंगे, डिग्रेड करके उसको वेदर करेंगे, केमिकल वेदरिंग होगी, और भी ज्यादा मिट्टी का लेयर भी धीरे धीरे मोटा होता जाएगा, धीरे धीरे वो भी मरेंगे, तो उनका भी जो अवशेष है वो क्या होगा, इसी जमीन में मिलने लगेगा। तो इस प्रकार से उनके डिकम्पोजिशन से भी एक top soil of top soil बनता हुआ आपको दिखेगा। उसके ऊपर आप देखोगे आपको ग्रासेस यानी घास उगते हुए दिखेंगे। कुछ टाइम बाद, कुछ टाइम बाद कई साल बीत जाएंगे, उसके बाद आपको घास देखने मिलेगा। अब लाइकेंस एंड मॉसेज यहां नहीं रह पाएंगे क्योंकि वहां पर घास आ चुके हैं। लाइकेंस एंड मॉसेज के लिए जगह नहीं बची है, पूरा का पूरा घास उसे कॉलोनाइज कर लेगा। और वक्त बीतेगा, आपको अर्ली श्रब्स दिखने मिलने शुरू हो जाएंगे, छोटे छोटे पौधे दिखने लगेंगे, और इसके साथ सॉइल और मोटी होगी और जो भी पत्ते हैं वो डिग्रेड हो के मिट्टी को और रिच बनाते जाएंगे, बनाते जाएंगे। एंड फाइनली एक टाइम आएगा जब सॉइल की थिकनेस बिल्कुल बढ़ जाएगी और इसमें आपको ट्रीज होते हुए दिखेंगे, और ये क्या कहलाएगा, क्लाइमेक्स कम्युनिटी। तो कैसे आप पायोनियर कम्युनिटी से क्लाइमेक्स कम्युनिटी तक गए, ये जो पूरी प्रोसेस है इसको क्या कहते हैं, Ecological Succession. और ये जो इंडिविजुअल है ना, अलग अलग स्टेजेस, ये सब कहलाता है सीयर्स। क्या कहलाता है, S E R E S, seres. तो एक सीयर में वहां पे आपको मॉसेस देखने मिल रहे थे, दूसरे सीयर में आपको ग्रास देखने मिल रहा था, फिर आपको एक सीयर ऐसा आया जिसमें आपको श्रब्स देखने मिल रहे थे, उसके बाद एक क्लाइमेक्स कम्युनिटी आई जब आपको पेड़ देखने मिलने शुरू हो गए। तो यही प्रोसेस क्या है, इसी को कहते हैं Ecological Succession. तो क्लाइमेक्स कम्युनिटी क्या है? Stable, mature, complex, long lasting, यानी कि जो लास्ट में अटेन हुआ, जिसके आगे सक्सेशन आगे नहीं बढ़ी, सीयर्स और नहीं आए, तो लास्ट में जहां पे ये पूरा होके रुक गया वो क्या है? Climax community. जैसे कि मान लीजिए आज इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट है, इस इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट में आज जैसे आपको कुछ इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट देखने मिलते हैं इक्वेटोरियल रीजन में, तो इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट उस इलाके में क्या है? क्लाइमेक्स कम्युनिटी है। वैसे ही मॉनसूनल रीजन है, हो सकता है वहां पे आपको डेसिडुअस फॉरेस्ट दिखे, तो वो डेसिडुअस फॉरेस्ट क्या है वहां का? वो जो पूरा का पूरा इकोसिस्टम बन रहा है वही वहां का क्लाइमेक्स, वो जो पूरा का पूरा कम्युनिटी वहां पे है वो उसकी क्लाइमेक्स कम्युनिटी है। तो क्लाइमेक्स कम्युनिटी कैसी होती है? स्टेबल होती है, मैच्योर होती है, कॉम्प्लेक्स होती है और लॉन्ग लास्टिंग होती है। जाहिर सी बात है, आपको बताया किसी भी इकोसिस्टम को यदि स्टेबल होना है तो फिर इकोलॉजिकल निशेज वहां पर क्या होने चाहिए? बहुत सारे, तभी ऑल्टरनेट पाथवेज बनेंगे एनर्जी के और कॉम्प्लेक्स इकोसिस्टम वहां पर पनप पाएगा, तभी जाके वो इकोसिस्टम स्टेबल होगी। तो इससे अगर आप कहें तो इससे अगर आप देखें तो सक्सेशन की जो स्पीड है ना, ऐसा कहा जाता है कि जो कॉन्टिनेंट्स का बीच वाला हिस्सा है वहां पर रिलेटिवली सक्सेशन की स्पीड फास्टर होती है, क्योंकि ये अगेन आपको जो बहुत फेमस बुक है एक आपके UPSC के लिए शंकर IAS, उसमें ये मेंशन है, इसलिए मैं आपको बता रहा हूं कि जो कॉन्टिनेंट्स का बीचों बीच वाला इलाका है वहां पर आप देखोगे तो वहां पे Ecological Succession फास्टर होती है। कारण क्या है कि कॉन्टिनेंट के बीच में होने के वजह से यहाँ पे अलग-अलग प्लांट्स के सीड्स तुरंत पहुंच पाएंगे compare to far away regions, far away regions. तो इस प्रकार से Ecological Succession फास्टर होती है। तो सक्सेशन में अगर आप देखें तो कुछ इस प्रकार से हो रहा है। सबसे पहले आप देखें बेयर रॉक था, रॉक की वेदरिंग हुई, उसके ऊपर लाइकेंस जमे हुए, उन्होंने बायोलॉजिकल वेदरिंग किया, ऑर्गेनिक एसिड रिलीज किया, रॉक को और ज्यादा डिग्रेड किया। और यहीं पर उस वक्त जानवरों की बात करें तो एंट्स, माइट्स, स्पाइडर्स वगैरह देखने मिले। फिर मॉसेज आए, इसने भी बायोलॉजिकल वेदरिंग किया और डिग्रेड होके सॉइल को थिक करना शुरू किया, तो सॉइल थिकनेस बढ़ने लगी। इसके बाद अगर आप देखें तो यहाँ पे अलग प्रकार के प्रजाति आने शुरू हो गए, nematodes, larval insects, ants, snails, worms, vertebrate, ये सब आपको दिखने शुरू हो गए।
और यहीं पर आपको मैं कहना चाहूंगा, इस प्रकार से ओवर टाइम अगर आप देखोगे तो एनुअल प्लांट्स एंड ग्रासेस भी दिखने मिले। एनुअल प्लांट क्या हुआ? ये कुछ वैसा प्लांट हुआ जो मानसून टू मानसून आ रहा है। हमारे भारत की बात करें तो एनुअल है, साल में एक बार आता है फिर चला जाता है। ग्रासेस दिखने लगे, है ना, तो ये सब आपको दिखना शुरू होगा। और इसके बाद अगर आप देखें और वक्त बीतेगा, सॉइल और रिच होती जाएगी, प्रोडक्टिविटी देख रहे हो कैसे इकोसिस्टम कितना कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है। पहले सिंगल था, लाइकन्स थे, इक्के दुक्के एंट एंड माइट थे, अब देखो nematode, larval insect, ants, insect, snail, बहुत सारी चीजें हैं। जानवरों की बात करें, प्लांट्स की भी बात करें तो मल्टीट्यूड ऑफ प्लांट्स हैं। तो प्रोडक्टिविटी क्या हो रही है इकोसिस्टम की, बढ़ती जा रही है। रिजर्वायर यानी जो रॉक में जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो धीरे धीरे प्लांट्स खींच रहे हैं और सॉइल को थिक कर रहे हैं, और जब प्लांट्स मर रहे हैं तो उनका जो रिमेन्स है उसी मिट्टी में जा रहा है, तो वो सारा न्यूट्रिएंट क्या होता जा रहा है, रिजर्वायर से आप देखो तो इजीली खींच के प्लांट्स अपने शरीर तक ला पा रहे हैं। साथ ही साथ आप देख रहे हो कैसे फूड वेब भी कॉम्प्लेक्स होता जा रहा है, ऑर्गेनिजम्स की डाइवर्सिटी भी कैसे बढ़ती जा रही है। इसके बाद क्या होगा, एनुअल प्लांट्स नहीं रहेंगे, इसके बाद क्या हो जाएगा, सॉइल वहां पे ऐसा हो जाएगा कि वहां पे पेरेनियल प्लांट्स दिखने मिलेंगे, यानी वो प्लांट्स जो साल भर रहे। वुडी श्रब्स दिखने मिलेंगे, फर्न्स दिखने मिलेगा, पाम्स दिखने मिलेगा, सीडलिंग्स वाले ट्रू प्लांट्स आपको देखने मिलेंगे, और फॉरेस्ट धीरे धीरे बहुत ही वेल डेवलप्ड हो जाएगा, बहुत हाईली प्रोडक्टिव हो जाएगा, और इस प्रकार से आपको फाइनली आप देखोगे क्लाइमेक्स कम्युनिटी डेवलप हो जाएगी। तो Ecological Succession अगर आप देखें तो ये जब आप अब आप समझ चुके हैं तो इनको अलग-अलग प्रकार का माना जाता है, अलग-अलग प्रकार के Ecological Succession होते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे प्राइमरी सक्सेशन। तो देखिए सक्सेशन जो आप लोगों ने अपने आंखों से एक्सपीरियंस किया होगा, एक खेत की जमीन थी, खेती कुछ साल नहीं हुई और वहां पे आपने देखा किस प्रकार से जंगल झाड़ उग गया, या फिर कहीं पर जंगल की आग लगी और कैसे वहां पे फर्दर नए स्पीशीज आ गए। तो ये सब क्या है, ये सब सेकेंडरी सक्सेशन है, ये सब आप लोगों ने अपने आंखों से देखा है। प्राइमरी सक्सेशन को मोस्ट लाइकली आप लोगों ने अपने आंखों से तो नहीं देखा होगा, आपने अपने आईज से तो नहीं देखा होगा। तो प्राइमरी सक्सेशन की अगर हम बात करें, यह तब होता है जब किसी इलाके में इतिहास में कभी कोई कम्युनिटी रहा ही ना हो। मार्स की जमीन, बस तो उसमें भी लाइफ रह चुका है, मान लेते हैं, मान लेते हैं, कहा जाता है मार्स में लाइफ है, मान लेते हैं वैसे ही किसी प्लैनेट की जमीन है जहां पर पहली बार कोई लिविंग कम्युनिटी डेवलप हो और वो किस प्रकार से उसको डेवलप करे, चेंज करे, मॉडिफाई करे, फिर जो सक्सेशन देखने मिलेगा that is primary succession.
कैसे हो सकता है ऐसा? थोड़ा मार्स वाला तो थोड़ा एग्जैजरेटेड हो गया, लेकिन कंसेप्ट वही है। मान लीजिए कहीं पर क्या हुआ, ज्वालामुखी फटी, ज्वालामुखी के जमने से, लावा के जमने से एक नई जमीन बनी और उसके ऊपर अब जब Ecological Succession होगा वो क्या कहलाएगा, प्राइमरी सक्सेशन। या फिर ऐसा हो सकता है ना कि किसी इलाके में मान लीजिए इस प्रकार से लैंड, ये रॉक था और रॉक के ऊपर ऐसे मिट्टी थी, फिर क्या हो गया, इरोजन हो गया और ये पूरा का पूरा ऊपर का मिट्टी हट गया, बस रॉकी आउटक्रॉप छूट गया। या फिर कभी ग्लेशियर्स चले और ऊपर की पूरी मिट्टी हटा के ले गए और फिर ग्लेशियर पिघल गए, है ना। ऐसे मिट्टी थी, इसके ऊपर अच्छे खासे घास रहा करते थे, फिर क्या हुआ, इसके ऊपर एक आइस एज के दौरान एक बड़ा सा ग्लेशियर कुछ इस प्रकार से चला। जब ये चला तो नीचे की मिट्टी को नोचता हुआ खींच के ले गया, लेकिन बर्फ से ढका रहा तो पता नहीं चला। फिर क्या हुआ, कई साल बीत गए, मिलियंस ऑफ ईयर्स के बाद ये सब बर्फ बर्फ पिघल गई और नीचे जो मिट्टी थी वो भी चली गई। और अब यहाँ पे आपको जो रॉक आउटक्रॉप छूट गया, इस पर अब जो सक्सेशन होगा ये क्या कहलाएगा, कैसा सक्सेशन, प्राइमरी सक्सेशन। वैसे ही ज्वालामुखी फटी, नई जमीन बनी, उस पे जो सक्सेशन होगा उसको क्या कहेंगे, प्राइमरी सक्सेशन। तो प्राइमरी सक्सेशन तब होता है जब उस इलाके में पास्ट में कोई कम्युनिटी एग्जिस्ट ना करती हो उस सरफेस पर, तब उसको कहते हैं प्राइमरी सक्सेशन। तो इसमें पहली बार कोई स्पीशीज क्या करेगा, कोलोनाइज करेगा। अदरवाइज क्या होता है, कोलोनाइज करने में तो बहुत टाइम लगता है, बहुत टाइम लगता है, ठीक है। तो प्राइमरी सक्सेशन अगर आप देखें तो सबसे पहले क्या है, बेयर रॉक है, है ना। देखिए सबसे पहले क्या है, बेयर रॉक है। इस रॉक पे क्या आए, लाइकन्स आए, और ये क्या हुआ, पायोनियर स्पीशीज। लाइकन्स ने क्या किया, रॉक को धीरे धीरे वेदर किया, एसिड छोड़ा, एसिड से रॉक धीरे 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 क्या होने लग गया, एसिड के रिलीज से वेदर होने लग गया और रॉक टूट टूट के अब मिट्टी बनाना शुरू किया। धीरे धीरे ये मिट्टी क्या होने लगी, थोड़ी थिक होने लगी, और इस प्रकार से ये जो सबसे पहले स्पीशीज आई ये क्या कहलाएंगे, पायोनियर स्पीशीज। जाहिर सी बात है, रॉक है, उसे तोड़ने में तो कुछ भी नहीं तो कम से कम हजारों साल लगेंगे ना, हजारों ना सही तो हजार तो लगेंगे ना, तो हजार साल लग गए सिर्फ पायोनियर स्पीशीज को पत्थर तोड़ के मिट्टी बनाने में। आपके खेत के पास क्या होता है, खेत खाली छोड़ी, तीन महीने में देखो उस खेत का क्या हाल होगा, तीन महीने में छोड़ दो।
तो जब खेत में सक्सेशन हो रहा है वो सेकेंडरी सक्सेशन है, लेकिन यहाँ पे जब पथरीला जमीन है उस पर जब सक्सेशन हो रहा है, आज तक कोई कम्युनिटी रहा नहीं है, तो वहां पे पायोनियर स्पीशीज आएगी, तो ये प्राइमरी सक्सेशन की शुरुआत होगी। फिर धीरे धीरे ग्रासेस आएंगे, श्रब्स आएंगे, शेड इंटॉलरेंट प्लांट्स आएंगे, पाइन्स आएंगे, और लास्ट में आप देखोगे हर प्रकार के पेड़ आपको देखने मिलेंगे, एनिमल्स देखने मिलेंगे, तो वो बन जाएगा क्लाइमेक्स कम्युनिटी। तो प्राइमरी सक्सेशन तब होता है जब वहां पे आज तक किसी स्पीशीज ने उसे कॉलोनाइज नहीं किया हो। जब पहली बार कोई उस इलाके को कॉलोनाइज करे तो आपको देखने मिलता है पायोनियर स्पीशीज। यूजुअली माइक्रोब्स होते हैं, यूजुअली लाइकन होता है, लाइकन एल्गी प्लस फंगी होता है, जैसा मैंने आपको पढ़ाया है, मॉसेस भी होता है। पायोनियर्स क्या करते हैं, जैसे वो मरते हैं उनका ऑर्गेनिक मैटर रॉक के ऊपर छूटता जाता है और ये पैचेस ऑफ ऑर्गेनिक मैटर काम करता है अलग एनिमल्स के लिए, उनको न्यूट्रिएंट प्रोवाइड करता है। तो जैसे ही पायोनियर स्पीशीज मरता है, उनका ऑर्गेनिक मैटर जो छूट गया वो ऑर्गेनिक एसिड रिलीज करता है। वो क्या करता है, नीचे जो रॉक है उसको फर्दर एच करता है, यानी कि एसिड से तोड़ता है, तोड़ता है, और न्यूट्रिएंट्स जो रॉक के हैं वो भी छूटते हैं, रिलीज होते हैं और बाकी प्लांट्स उसे खींच पाते हैं। इस प्रकार से इनके मरने से यहाँ पे ऑर्गेनिक डेब्रीज भी छूटते हैं, जो कि पॉकेट्स में जो रॉक है ना, रॉक में जो क्रैक्स होगा उसमें, उन क्रैक्स में आप देखोगे इस प्रकार से वो डेब्रीज छूट जाएंगे। फिर क्या होगा, जैसे ही कंडीशन और बेहतर होगा नए ऑर्गेनिजम्स यहाँ पर माइग्रेट कर जाएंगे और इस प्रकार से धीरे धीरे यहाँ पे ग्रासेस कुछ टाइम बाद आपको देखने मिलेंगे और टाइम बाद श्रब्स देखने मिलेंगे और उसके बाद आपको बड़े बड़े पेड़ भी वहां पर देखने मिलेंगे। तो इस प्रकार से आप देखोगे तो पायोनियर स्पीशीज क्या हो जाएगा, धीरे धीरे डिसअपियर करके दूसरे कम्युनिटी को जगह दे देगा और इस प्रकार से हमको वहां पे अलग अलग प्लांट्स वगैरह जल्दी ही दिखने शुरू हो जाएंगे। तो पायोनियर स्पीशीज चली जाएगी, फिर क्या हो जाएगा, ऐसे ऐसे अलग अलग सीयर्स आपको दिखते जाएंगे, दिखते जाएंगे, दिखते जाएंगे और जैसे जैसे सीयर्स बदलता जाएगा लास्ट में जो कि स्टेबल होगा वो क्या होगा, क्लाइमेक्स कम्युनिटी। ये किसकी बात थी, ये बात थी प्राइमरी सक्सेशन की। जाहिर सी बात है ना, प्राइमरी सक्सेशन की बात हो रही है। यहां पे आज तक कभी कोई कम्युनिटी रहा नहीं है, बेयर रॉक है, उसके ऊपर कम्युनिटी डेवलप कर रही है, तो जाहिर सी बात है टाइम क्या लगेगा, बहुत ज्यादा होगा। यहां पे देख रहे हो हंड्रेड्स ऑफ ईयर्स लग रहे हैं बस इतने से अगले से अगले स्टेज में जाने में, दसों हजार साल, पांचों छह हजार साल तक लग जाएगा क्लाइमेक्स कम्युनिटी बनने में। वैसे ही ये क्या हुआ? प्राइमरी Succession. तो प्राइमरी Succession क्या होता है? स्लो होता है, स्लो होता है। इसके बाद आता है सेकेंडरी Succession, सेकेंडरी Succession. तो आइए सेकेंडरी Succession के बारे में जल्दी से जानते हैं। तो सेकेंडरी Succession ये वो चीज है जो आप लोगों ने अपने आंखों से देखा है, आप लोगों ने अपने आंखों से ये होते हुए देखा है। तो मैं मान के चल रहा हूं कि ये तो आप अच्छे से समझ ही जाएंगे बिना किसी दिक्कत के। तो आइए इसको देखते हैं। तो सेकेंडरी Succession में क्या हो रहा है कि जो बायोटिक कम्युनिटीज हैं just like primary Succession sequentially develop कर रहे हैं। यहां पर भी आप देखोगे इनिशियली कोई कम्युनिटी नहीं है, बिल्कुल नंगी जमीन है। लेकिन सेकेंडरी Succession तब होगा जब एग्जिस्टिंग कम्युनिटी का कंप्लीट या फिर पार्शियल डिस्ट्रक्शन हो जाए। जैसे कहीं पर जंगल था, जंगल में लग गई आग और बस मिट्टी छूट गई, सारे कम्युनिटी मर गए, तो वहां पे जो Succession होगा वो कैसा होगा, क्या कहलाएगा? सेकेंडरी Succession होगा। तो यहां पे अगर आप देखें, यहां पे अगर आप देखें तो कई कारण हो सकते हैं इसके टूटने के। हो सकता है नेचुरल कॉज हो, है ना, अर्थक्वेक आ गया हो, अर्थक्वेक आ गया हो, या फिर ज्वालामुखी फट गई हो, है ना, कुछ भी कारण हो सकता है, फ्लड आ गया हो, ड्रॉट्स आ गया हो, नेचुरल इवेंट से भी हो सकता है। वैसे ही ह्यूमन इंटरवेंशन से भी हो सकता है, डिफॉरेस्टेशन, एग्रीकल्चर, ओवरग्रेजिंग। अर्थक्वेक मेरे मुंह से निकल गया, अर्थक्वेक से थोड़ा मुश्किल है <laughs> लेकिन हाँ, ज्वालामुखी फटने से, फ्लड से, ड्रॉट से अक्सर जो स्पीशीज है, जो कम्युनिटी है, हो सकता है वो क्लाइमेक्स कम्युनिटी हो किसी इलाके में, या इंटरमीडिएट ही कम्युनिटी क्यों ना हो, वो खत्म हो सकती है। तो अब जब वहां से कम्युनिटी खत्म हो गई तो क्या छूट गया? जमीन छूट गई, लैंड छूट गया, अबैंडन्ड लैंड है। सबसे पहले यहां पे तो ग्रासेस के हार्डी स्पीशीज आएंगे। तब यहां पे लाइकन मॉस के आने की आवश्यकता नहीं है। क्यों? क्योंकि यहां पे ऑलरेडी वेल डेवलप्ड सॉइल है। लाइकन मॉस तो रॉक पे लगता है, उसको तोड़ता है, लेकिन यहां तो मिट्टी मौजूद है, तो यहां पे ग्रासेस आएंगे जो कि इस प्रकार के सॉइल में सरवाइव कर सके। जल्दी धीरे धीरे टॉल ग्रासेस दिखने लगेंगे, फिर थोड़े हर्ब्स दिखने लगेंगे, और इसके साथ यहाँ पे जानवर भी कई प्रकार के, माइस, रैबिट, इंसेक्ट, बर्ड्स, ये सब दिखने लगेंगे। ओवर टाइम धीरे धीरे बुशेस के बाद आपको ट्रीज दिखने लगेंगे, है ना, जो कि विंड से यहाँ पे कैरी होके आ जाएगा या एनिमल अपने साथ कैरी करके ले आएंगे, और ये कुछ सालों में ही हो जाएगा। और जल्दी अबैंडन्ड लैंड आपको पेड़ वगैरह आपको यहाँ पर दिखने मिलेगा। तो यहाँ पे आप देखिए टाइमलाइन, ये टाइमलाइन देखिए, जीरो इयर्स नंगी जमीन, एक से दो साल कुछ घास वास आ गया। आपके घर के पास देखिए ना कैसा था, कोई खेत है देखिए उसका क्या हाल हुआ है। तीन से चार साल में ग्रासेस भी दिख रहे हैं, पांच से डेढ़ सौ साल में यहाँ पे अच्छे खासे पेड़ वगैरह भी दिखने लगे, डेढ़ सौ से ज्यादा साल में यहाँ पे क्लाइमेक्स कम्युनिटी डेवलप हो गई। तो प्राइमरी सक्सेशन में तो टाइम लगता था, लेकिन सेकेंडरी सक्सेशन क्या होता है? फास्टर होता है, तेज होता है। और इसके पीछे कारण क्या है? सेकेंडरी सक्सेशन को रॉकी आउटक्रॉप से स्टार्ट करने की आवश्यकता नहीं है, पत्थर से स्टार्ट करने की आवश्यकता नहीं है। प्राइमरी सक्सेशन के लिए well developed soil already, secondary succession के लिए वेल डेवलप्ड सॉइल ऑलरेडी मौजूद है। तो आपको कहना चाहूंगा मलेशिया, मलेशिया जानते हैं, मलेशिया में जो जंगल है वो कैसा है, जीसी लियोंग अगर आप पढ़ें, आपको ये मैंने इक्वेटोरियल रीजन पढ़ाया है, तो मलेशिया में इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट है। इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट को क्या किया गया है? काफी तेजी से वहां पे काटा गया है। किसके लिए काटा गया है? ऑयल पाम कल्टीवेशन किया जाता है। ऑयल पाम कल्टीवेशन के लिए तेजी से इनको काट रहे हैं। कई जगह पे क्या होता है, काट के जमीन खाली छोड़ देते हैं। वहां पे कुछ साल बाद सेकेंडरी सक्सेशन होगा ना, अगर जमीन खाली छोड़ दोगे, जंगल था जंगल काट दोगे और वहां पे सेकेंडरी सक्सेशन होगा फिर, और सेकेंडरी सक्सेशन होता है और फिर वहां पे एक इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट वाले ही प्रजाति देखने मिलता है। ये अगर आप देखो ना तो ये छोटा पेड़ होता है, टेढ़ा मेढ़ा होता है, मजबूत नहीं होता है। इनको मलेशिया में कहा जाता है बेलुकार के नाम से, बेलुकार के नाम से। तो बेलुकार किसका नतीजा है? इसी सेकेंडरी सक्सेशन का नतीजा है। तो अब जाके जीसी लियोंग में इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट टॉपिक पढ़िएगा। वैसे तो आपको तभी कहा था क्लाइमेटोलॉजी जब पढ़ा रहा हूं तभी पढ़ लीजिए। चलिए, तो ये क्या था? प्राइमरी सक्सेशन, सेकेंडरी सक्सेशन। इसके सिवा और एक प्रकार का सक्सेशन होता है, autogenic succession and the allogenic, allogenic succession. जब कोई सक्सेशन ऑटो, जैसे आपको मालूम है ना, ऑटोट्रॉफ, अपने आप खुद किया गया, तो वो सक्सेशन जिसमें वहां पर जो इनहेबिटेंट्स है, वहां पर रहने वाला जो कम्युनिटी है, जब वही जिम्मेदार हो इस प्रकार के सक्सेशन के पीछे, तो उसको हम क्या कहते हैं? कैसा सक्सेशन? उसको तब हम कहते हैं autogenic succession. When succession is brought about by living inhabitants of that community itself. कैसे आपको समझ नहीं आ रहा होगा तो एग्जाम्पल देता हूं, फिर से बता रहा हूं। ऑटोजेनिक सक्सेशन हुआ वो सक्सेशन जिसको उस पर्टिकुलर इलाके में रहने वाले जीव ही कारण हो जिस वजह से ये सक्सेशन हो रहा है। जैसे कि कहीं पर क्या हो कि बार बार कोई इलाका है वहां पे रॉकी है, अब तक सॉइल डेवलप नहीं हुआ है, लेकिन जैसे ही वहां पे जो जीव है, लाइकेंस हैं, मॉस हैं, वो क्या कर रहे हैं, कंटिन्यूअसली मर रहे हैं, और इस प्रकार से सॉइल में जो क्रैक है उसमें क्या हो रहा है, धीरे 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 आप देखो तो पैचेस ऑफ ऑर्गेनिक मैटर बनता जा रहा है। जैसे ही पैचेस ऑफ ऑर्गेनिक मैटर बन रहा है, सॉइल थिक होता जा रहा है, एंड ओवर टाइम इस वजह से यहाँ पे अब लाइकेंस एंड मॉस ना हो, अब यहाँ पे ग्रास होने लगे। तो ये कैसा Succession हुआ? Autogenic Succession. वैसे ही यहाँ पर पेड़ है, आप देख सकते हो पेड़ है, और पेड़ के होने से क्या हो जाए, नीचे परछाई हो जाए, शैडो हो जाए, और छोटे छोटे पेड़ मर जाएं, और इस शैडो में अब क्या हो जाए, नीचे ग्रास तक सनलाइट बिल्कुल भी ना पहुंचे, तो यहां से ग्रास क्या हो जाएगा, मर जाएगा ना, ग्रास खत्म हो जाएगा ना। और यहां पे आपको कुछ नॉन फोटोसिंथेटिक प्लांट्स वगैरह देखने मिलेंगे, like like fungi, like mushroom fungi, जैसा इक्वेटोरियल रीजन में होता है, आपको पता है जमीन में घास नहीं होता है, फंगी होता है। तो इस प्रकार से भी जब Succession हुआ कि ट्री के कैनोपी से शेडिंग हो गई और जमीन के घास अब मर के वहां पे फंगी ग्रो होने लग गया, ये भी क्या हुआ, ऑटोजेनिक Succession, क्योंकि इस Succession में भी वहां पर जो जीव रह रहे हैं वही जिम्मेदार हैं। जब कोई Succession हो because of some outside force, तब उसको क्या कहेंगे, एलोजेनिक Succession। जैसे फायर आ जाए, जैसे फ्लड आ जाए, तो उस इकोसिस्टम में तब जो Succession हुआ उसको क्या कहेंगे, एलोजेनिक Succession। तो ऑटोजेनिक Succession किससे होता है, driven by the biotic components. Allogenic Succession अगर आप देखो तो ये majorly driven by abiotic components of the ecosystem होता है। अब देखिए Succession ना ऑटोट्रॉफिक एंड हेटेरोट्रॉफिक भी होता है। वो Succession जिसमें इनिशियली ग्रीन प्लांट्स ज्यादा क्वांटिटी में हो, यानी ऑटोट्रॉफ ज्यादा क्वांटिटी में हो, ऑटोट्रॉफ्स ही डोमिनेंट हो, उस Succession को क्या कहेंगे, ऑटोट्रॉफिक Succession। वो Succession जिसमें हेटेरोट्रॉफ ज्यादा क्वांटिटी में हो उनको क्या कहेंगे, हेटेरोट्रॉफिक Succession। Heterotrophic Succession ऐसा हो सकता है ना, ऐसा हो सकता है ना, कोई इलाका हो एटाकामा डेजर्ट, एटाकामा डेजर्ट है, वहां पर क्या हो रहा हो, एटाकामा डेजर्ट है और वहां पे अगर आप देखोगे बिल्कुल ड्राई रेगिस्तान, लेकिन आसपास में कुछ आइलैंड्स हैं जिनमें खूब पंछियां रहती हैं, और एटाकामा डेजर्ट के पास समुद्र का कोस्ट है, उस समुद्र के कोस्ट में खूब मछलियां होती हैं, उन मछलियों को खाने पंछी आती है, एटाकामा डेजर्ट पे बैठती है, ड्रॉपिंग्स गिराती है, और उस ड्रॉपिंग्स के बाद वहां पर कुछ जीव रहना शुरू कर दिए हैं उनके ड्रॉपिंग से, जो कि अपना फूड भी ले रहे हैं, और धीरे धीरे उस वजह से जो सक्सेशन हो रहा है, इसमें कौन जिम्मेदार है? ऑटोट्रॉफ या हेटेरोट्रॉफ? पंछी ना, यानी हेटेरोट्रॉफ ना। तो ये कैसा सक्सेशन हुआ? Heterotrophic succession. ऑटोट्रॉफिक Succession आपको बताया ही, जिसमें लाइकेंस मॉस हो गए जिम्मेदार, तो दैट इज ऑटोट्रॉफिक Succession. अब सवाल उठता है, UPSC ने पास में भी पूछा है, ग्रासलैंड इकोसिस्टम सवाना है ना, सवाना क्यों, ग्रासेस क्यों क्लाइमेक्स कम्युनिटी है, पेड़ क्यों नहीं आता वहां पे, ग्रास पे ही क्यों रुक जाता है इको, Ecological Succession? तो इसके पीछे दो कारण है मुख्य रूप से। नंबर वन, नंबर वन कारण है सवाना में बारिश बहुत ज्यादा नहीं होती, जिस वजह से ट्रीज का ग्रोथ ज्यादा, ट्रीज होते हैं सवाना में, दूर दूर पे होते हैं, लेकिन इस वजह से ट्रीज का ज्यादा ग्रोथ नहीं अचीव हो पाता, और इस वजह से वहां पे ग्रासलैंड इकोसिस्टम में आपको ज्यादा पेड़ नहीं दिखते, क्लाइमेक्स कम्युनिटी घास होती है। दूसरा कारण है, जब एरिड सीजन होता है ना, तो सवाना में खूब फायर लगता है, और उस फायर से क्या होता है, जो भी पेड़ इक्का दुक्का यहाँ पे कॉलोनाइज करने आया उसको आग जला के खत्म कर देती है, और फिर से वहां पे ग्रास का ही दबदबा हो जाता है। ग्रास तो क्या है, मिट्टी के नीचे है, मिट्टी के नीचे उसका रूट है, ग्रास खत्म हुआ, कुछ टाइम बाद फिर उग गया। तो इसलिए वहां पे ग्रास लैंड इको, ग्रासलैंड इकोसिस्टम में grass is the climax community. वैसे ही Ecological Succession आप एक्वेटिक इकोसिस्टम में भी देख सकते हैं। कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं, ऐसे एक पॉन्ड है, है ना, पॉन्ड है, बेयर बॉटम है, इसमें ग्रीन एल्गी है, प्रोटोजोआ वगैरह रहते हैं। फिर ओवर टाइम क्या होता है, धीरे धीरे सबमर्ज्ड वेजिटेशन आता है। सबमर्ज्ड वेजिटेशन है, ऑर्गेनिक मैटर है, ये सब मर रहा है, क्रेफिश वगैरह है, सब मर के यहाँ पे सेडिमेंट्स के रूप में बॉटम में डिपॉजिट हो रहा है। यानी कि ये क्या हो रहा है, साथ में बॉटम से ये फिल होना स्टार्ट हो रहा है। उसके बाद क्या होगा, सबमर्ज्ड वेजिटेशन और ज्यादा यहाँ पे मिट्टी आती जाएगी, आती जाएगी, आती जाएगी, ओवर टाइम मिट्टी काफी ज्यादा भर देगा, और इसके साथ आपको यहाँ पे मार्शी इलाका के रूप में ये कन्वर्ट हो जाएगा, जहां पे आपको कुछ एम्फीबियंस का दबदबा दिखने लगेगा। मार्शी इलाका हो गया तो टर्टल हैं, कुछ फ्रॉग्स वगैरह हैं, और उसके बाद जब वो भी भर जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, पूरा का पूरा टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम में कन्वर्ट हो जाएगा। तो पॉन्ड में ऐसे प्राइमरी सक्सेशन होता है, ये आपको जानना आवश्यक है।
तो दोस्तों ये कहानी थी किसकी, सक्सेशन की। हमने सक्सेशन को बहुत ज्यादा डेप्थ में हर तरीके से समझा। हमने देखा सक्सेशन में ही हमने देखा Ecological Succession है क्या, प्राइमरी सक्सेशन क्या है, सेकेंडरी सक्सेशन क्या है, सीयर्स क्या होता है, जो इंडिविजुअल स्टेज है सक्सेशन में वो सब क्या है, एक एक सीयर्स है। और फिर हमने देखा कैसे प्राइमरी सक्सेशन सेकेंडरी सक्सेशन में फास्टर कौन होता है, एग्जाम्पल के साथ देखा। ऑटोजेनिक सक्सेशन क्या है, एलोजेनिक सक्सेशन क्या है, ये भी एग्जाम्पल के साथ हमने देखा। तो उम्मीद करता हूं आज की क्लास आपको बिल्कुल पसंद आई होगी। तो यहां से आप जुड़ जाइए जरूर इस टेलीग्राम चैनल पे, जहां से आपके साथ मैं पीडीएफ भी शेयर कर दूंगा, तो आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकेंगे। इसके सिवा आपको मैं और भी कुछ ज़रूरी बातें हैं जो बताना चाहूँगा। ज़रूरी बातें कुछ इस प्रकार की हैं कि सुपर कोचिंग के सब्सक्रिप्शन में आपको मिलता है एक सिंगल सब्सक्रिप्शन आपको लेना है, जिसमें आपको जीएस भी मिल रहा है, ऑप्शनल भी मिल रहा है, सीसैट भी मिल रहा है, आंसर राइटिंग भी मिल रही है। यानी कि एग्जाम क्लियर करने के लिए आपको जो सब कुछ चाहिए वो सब कुछ हम देते हैं। और हमारे तो कुछ सुपर टीचर्स भी हैं, हमारे जैसे कई टीचर्स हैं जिनका कोर्स हो रहा है, इसके सिवा कुछ सुपर टीचर्स हैं। ये वो टीचर्स हैं जो कि जिनमें से कई तो आप लोगों के शायद जन्म लेने के पहले से भी पढ़ा रहे होंगे और सैकड़ों स्टूडेंट्स इनके एग्जाम क्लियर किए हैं। तो उनके द्वारा बनाया गया थर्टी प्लस वीडियो कोर्सेज हैं, फाइव फिफ्टी प्लस मॉक टेस्ट हैं, फाइव हंड्रेड प्लस स्टडी नोट्स हैं, थाउजेंड प्लस डेली लाइव क्लासेज हैं। तो वो तो आपको सुविधा मिलेगी, सब्सक्रिप्शन में ही मिलेगा। तो जो कीमत है ना दोस्तों सब्सक्रिप्शन की, वो है केवल छब्बीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। ये तब है जब आप कूपन कोड Kinjal यूज करते हैं। याद रखिएगा यही कूपन कोड यूज करना है, के I N J L, क्योंकि जब आप एक कूपन कोड यूज करेंगे तो सबसे पहले तो आपको मिलता है Maximum Discount, इससे ज्यादा डिस्काउंट और किसी कूपन कोड से नहीं मिलेगा। नंबर टू, जितने भी मेरे फ्री कोर्सेज हैं जिसका हो सकता है आप इस वक्त फायदा उठा रहे हैं, environment & Ecology का, क्लाइमेटोलॉजी पढ़ाया है, जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ाया है, तो वो सारे फ्री कोर्सेज को आप सपोर्ट कर पाते हैं। तो इस प्रकार के फ्री कोर्सेज मैं आप सभी तक पहुंचा पाऊंगा। एंड ये एक प्रकार का, मैं और कुछ आपसे नहीं मांग रहा, यही कह रहा हूं जब आप लें तो यूज दिस कूपन कोड, तो ये एक प्रकार का गुरु दक्षिणा होगा। Thank you so much for joining, bye bye, do take care, have a great day.